आज मैं आपको चने का सूप बना बता रहे हूं जो बहुत हेल्दी होता है और टेस्टी होता है तो आप देख सकते हैं मैंने ये हाफ कप बॉयल चना लिया है ये बॉयल कर लिया है मैंने इसको जो फूल कर करीब वन कप के करीब हो गया है और इसका ये पानी है मैंने इसमें सॉल्ट और पानी डालके इसको बॉयल किया है अच्छे से सॉफ्ट होने तक ये मैंने बटर लिया है जिसमें से मैं बहुत कम ब्लेक पेपर पाउडर है रेड चिली पाउडर कुछ लोग यूज करते हैं मैं नहीं कर रहे हूं यह सॉल्ट एस पर टेस्ट है वन अनियन को मैंने फाइनली चॉप कर लिया है वन टी स्पून ग्रेटिड जिंजर है लेमन है हाफ जिसका जूस हम निकालके डालेंगे हाफ लेक टॉमेटो को फाइनली चॉप किया है और कुछ टे करी कौरियंडर लीव्ड को मैंने अच्छे से बॉश करके कात लिया है यह हम ने पैन रख लिया है गैस पर और हम इसमें बटर डाल रहे है है इसमें हम यह ग्रेटिड जिंजर डालेंगे और इसको अच्छे से सौते करेंगे जब तक हम अध्रक भून रहे हैं तब तक हम इसको स्ट्रीम कर लेते हैं यह जिंजर हमारा लगभग भून गया है बहुत ज्यादा हमें ब्राउम नहीं करना है इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है इसके साथ ही हम वन पिंच हिंग भी डालेंगे ऑप्शनल है मैंने इंग्रेडिन्स में आपको नहीं दिखाया है जिंजर भून गया है अब हम इसमें जो स्ट्रेंड किया हुआ वाटर है वो डाल देंगे और इसको अच्छे से चलाएंगे सॉल्ट हमने अल्रेडी डाला हुआ है तो हम देखकर ही इसमें डालेंगे यह बहुत टेस्टी लगता है अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो प्लीज लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए बेल इकन जुरूर प्रेस कीजिए मेरी लेटेस्ट अप्डेट्स पाने के लिए यह चना हम इसमें डालेंगे जो हमने स्ट्रेंड किया है और इसको हम पोटेटो मेशर से मैश करेंगे कुछ मैश हो जाएं कुछ ऐसे रह जाएं यह देखे इस टाइप से हमने इसको मैश क करेंगे यह एक है अब हम इसमें जो मैश किया हुआ चना है बौइल चना यह दाल देंगे Ług और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे आप यह कम जादा कर सकते हैं क्योंकि चना इसमें मैश है तो इसलिए जो अपने आप ही थोड़ा थिक हो जाता है आपको इसमें कॉन फ्लॉर या कुछ और डालने की जुरत नहीं है और यह बहुत टेस्टी लगता है मैं इसमें कोई भी टोमेटो प्यूरी और यह सब आड़ने कर रही हूं नहीं तो वह सबजी जैसा टेस्ट आने लगता है आपको हेल्दी सूप बनाना है तो आप इसी टाइप से बनाएए मैं इसमें जितना मैंने मेजर किया था सारा डाल रही हूं देखी कुछ इस तरह से यह बन गया है अब हम इसमें सॉल्ट एस पर टेस्ट डाल देंगे मैं आप आपको फिर रिमाइन करना चाहूंगी सॉल्ट हम पहले डाल चुके हैं बॉल करते विल आप ध्यान रखिएगा टू पिंच में इसमें ब्लैक पेपर डाल रही हूं धनिया पती कटा हुआ वो डाल देंगे ले है आई अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं यह देखिए एक सूप हमने सर्फ कर दिया है यह कुछ स्टाइक का है बहुत अच्छा बना है आप हैल्दी सूप यूज कर रहे हैं तो इसी तरह से रखिए अगर आपको कलर का थोड़ा सा लगता है हमने रेचली नहीं डाली तो दालेंगे क्योंकि मैंने यह थ्री सर्विंग के हिसाब से बनाया है तो टू आप ऐसे कर सकते हैं थोड़ा धनिया डालेंगे उपर से हम इसमें सूप डाल देंगे बन गया है ना लाजवाब सूप आप देख सकते हैं इधर कितना अच्छा लग रहा है और यह हरा धनिया ह और मुझे बताईएगा कि यह सूप कैसा लगा सब कुछ देखे इसमें मिक्स है चना है यह वेजिटेबल्स है और यह कच्छा भी बहुत टेस्टी लगता है यह स्ट्रीट स्राइल है और बहुत हेल्दी है कुछ भी हमने ऐसमें डाला है जो हेल्दी नहीं है तो जुरू प्राई कीजिए और वगही मुझे आपकी रेसिपी कैसी बनी थैंक यू